मारिया और इंगवर Iceland में प्रकृति की गोद में एक दूर दराज फार्म पर रहते हैं। उनके द्वीप के क्षेत्रफल के हिसाब से उनके देश की जनसंख्या बहुत कम है, जिसके चलते उनके फार्म की चारों दिशाओं में मीलों दूर तक और कोई आबादी नहीं है। वो दोनों पूरे फार्म को बिना किसी बाहरी मदद के अकेले ही संभालते हैं। दोनों को ट्रैक्टर चलाना आता है, इंगवर ट्रैक्टर की हल्की फुल्की रिपेयर भी कर लेता है और दोनों मिलकर फार्म की भेड़ों का प्रसव भी संभाल लेते हैं। और क्योंकि उनकी फार्म पर बहुत सी भेड़ें हैं, आए दिन नन्हे मुन्ने मासूम से मेमने पैदा भी होते रहते हैं, जिनका प्रसव करा के उन्हें उनकी माँ को सौंपने में दोनों को बहुत खुशी मिलती है। उनकी दिनचर्या को देखते हुए लगता है कि उनके जीवन में सिर्फ काम, एकांत और आराम ही है। और फिर क्रिसमस की एक शाम बर्फीली आंधी में उनके फार्म की तरफ कोई आगंतुक आता है, जिसे अपनी तरफ बढ़ता हुआ देख फार्म के घोड़े तितर बितर हो जाते हैं। वो आगंतुक मारिया और इंगवर के घर ना जाकर सीधे भेड़ों के बाड़े में दाखिल हो जाता है। मूवी का नाम है Lamb, जिसे डायरेक्ट किया है Valdimar Jóhannsson ने और आईएमडीबी पर इस मूवी को 6.3 की रेटिंग प्राप्त है। एक सुबह ब्रेकफास्ट के दौरान इंगवर मारिया को बताता है कि आखिर टाइम मशीन के कॉन्सेप्ट को मान्यता मिल ही गई। मारिया कहती है, फिर तो कोई ना कोई चुपचाप प्रैक्टिकली भी इस पर काम कर रहा होगा। इंगवर कहता है, उसे भविष्य देखने की कोई जल्दी नहीं। मारिया कहती है, टाइम मशीन के जरिए बीते हुए कल में भी तो जाया जा सकता है। ये सुनकर इंगवर चुप हो जाता है। उस दिन फिर से उनके फार्म पर एक भेड़ मेमने को जन्म देती है। उस मेमने को देख वो दोनों हैरान हो जाते हैं और इस बार हमेशा की तरह उस मेमने को उसकी मां के हवाले ना कर मारिया मेमने को घर के अंदर ले जाती है। वो दोनों उस मेमने को एक नवजात शिशु की तरह संभालने लगते हैं। दूसरी तरफ मेमने की मां अपने बच्चे को खोकर विलाप करने लगती है। ऐसा लगता है जैसे मारिया और इंगवर का परिवार पूरा हो गया हो। इंगवर बान में रखा हुआ बच्चे का क्रिब भी निकाल लाता है और मारिया आते जाते उस मेमने को निहारती रहती है। धीरे धीरे मेमने की मां में बर्ताव आना शुरू हो जाता है और वो उस आगंतुक की तरह जोर जोर से सांसें लेने लगती है। जैसे जैसे दिन बीतते जाते हैं, भेड़ का विलाप बढ़ता जाता है और वो मौका मिलते ही मारिया की खिड़की के नीचे खड़े होकर अपने बच्चे को बुलाने लगती है और मारिया हर बार उसे वहां से भगा देती है। ये सिलसिला अब रोजाना दोहराने लगता है और फिर एक दिन अचानक मेमना गायब हो जाता है। मारिया और इंगवर पागलों की तरह उसे आधा आधा पुकार कर चारों तरफ ढूंढने लगते हैं। बहुत देर ढूंढने के बाद भी उन्हें मेमना नहीं मिलता और फिर मारिया को सुनाई देती है मेमने की मां की आवाज। इंगवर से गलती से दरवाजा खुला रह गया था और भेड़ मौका मिलते ही अपने मेमने को उठाकर ले गई थी। मेमने को उठाते ही मारिया की जान में जान आ जाती है और अब हमें पता चलता है कि वो मेमना सिर्फ सर से ही भेड़ था, उसका धड़ एक इंसानी बच्ची का था।
मारिया और इंगवर अदा को उठाकर घर की तरफ चलना शुरू कर देते हैं और मेमने की मां उनका पीछा करने लगती है। इस बार मारिया के सब्र का बांध टूट जाता है। वो भेड़ पर चिल्लाकर उसे वहां से दफा हो जाने को कहती है। भेड़ की सांसें फिर से फूलने लगती हैं। अदा को उसके बिस्तर में लेटाकर ही उन दोनों को चैन आता है। मारिया एक माँ की तरह ही अदा को प्यार देती है। उसी समय फार्म से दूर एक सुनसान सड़क पर कुछ लोग एक आदमी को अपनी डिक्की से निकालकर वहां फेंक जाते हैं। कुछ देर बाद वो आदमी पहाड़ों की तरफ चलता हुआ नजर आता है। मारिया को अब सपने में भी हाँफती हुई भेड़ नजर आने लगती है और असल जिंदगी में भी अदा की माँ उसे पुकारना नहीं छोड़ती। मारिया ठान लेती है कि उसे इस समस्या को हमेशा के लिए हल करना ही होगा। वो अपनी खिड़की के नीचे खड़ी हुई अदा की माँ को गोली मार देती है और फिर उसकी लाश को फार्म में ही दफन कर देती है। सड़क पर फेंका हुआ आगंतुक मारिया को ये सब करते हुए देख लेता है। अगले दिन ट्रैक्टर के शोर से वो आगंतुक बान में उठता है। उसे एक धुंधली सी छवि नजर आती है जो उसके पूरी तरह से जागने पर गायब हो जाती है। वो आदमी इंगवर का भाई पीटर होता है। किचन की मेज पर चार प्लेटें देखकर पीटर मारिया से पूछता है कि क्या घर में और कोई मेहमान भी आया है। आदा को पुकारता हुआ इंगवर उसके पास आकर बैठ जाता है और फिर सहमी हुई आदा किचन में दाखिल होती है। आदा को और उसके साथ मारिया और इंगवर के व्यवहार को देखकर पीटर की बोलती बंद हो जाती है। नाश्ते के बाद मारिया और अदा बाथटब में नहा रहे होते हैं जब पीटर चुपचाप घर में घुस आता है और बाथरूम के बाहर खड़ा होकर मारिया को शीशे में निहारने लगता है। आखिरकार वो इंगवर से पूछ ही लेता है कि वो क्या है। इंगवर कहता है, खुशी। पीटर के आने से मारिया भी खुश नहीं होती। उनकी बातों से पता चलता है कि पीटर हमेशा से कामचोर रहा है। अकेले में मौका मिलते ही पीटर मारिया के साथ छेड़छाड़ करने लगता है। मारिया उसे ऐसा बचपना करने से मना करती है। पीटर कहता है, बचपना वो नहीं, वो दोनों कर रहे हैं जो एक जानवर को बच्चे की तरह पाल रहे हैं। कामचोर पीटर सिर्फ मुफ्त की रोटियां तोड़ना जानता है और अगर काम करने भी लगे तो बहुत जल्दी उसका ध्यान भटक जाता है। बिन बुलाया मेहमान पीटर अदा की मौजूदगी से भी विचलित रहता है। एक सुबह मौका पाते ही वो अदा को चुपचाप अपने साथ घुमाने ले जाता है और साथ ही ले जाता है मारिया की बंदूक। मासूम अदा उसे अपने घर का सदस्य ही मानती है और खुशी-खुशी उसके साथ चल पड़ती है। फार्म से दूर ले जाकर पीटर उसे गोली मारने ही वाला होता है जब उसके हाथ कांपने लगते हैं। आखिरकार वो नन्ही अदा की मासूमियत के आगे हार ही जाता है। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि अदा मारिया की मरी हुई बेटी का नाम था। उस दिन के बाद पीटर का अदा की तरफ रवैया भी बदल जाता है। अब वो नन्ही अदा का पीटर अंकल बन जाता है। उसके इस बदलाव से मारिया और इंगवर को भी राहत मिलती है। ऐसा लगता है जैसे उनके जीवन में खुशियां और सुकून वापस आ गए हैं। पीटर अदा को पास की ही एक झील में मच्छी पकड़ने ले जाता है और वापस आते समय उनका ट्रैक्टर खराब हो जाता है। घर लौटकर वो सब एक परिवार की तरह साथ बैठकर टीवी पर हैंडबॉल का गेम देखते हैं, जो बहुत निराशाजनक निकलता है। माहौल बदलने के लिए मारिया पीटर के बैंड का वीडियो लगा देती है। वीडियो चलते ही वो तीनों बीते हुए दिनों को याद कर हंसने लगते हैं और कुछ ही देर में नाच गाने और पीने पिलाने का माहौल बन जाता है। मौका मिलते ही अदा घर के बाहर चली जाती है और वहां ऐसा कुछ देखती है जिसे देखते ही वो सहमी हुई फिर से दौड़कर घर के अंदर वापस आ जाती है। घर के अंदर आकर वो अपने आप को शीशे में देखकर सिसकने लगती है। दूसरी तरफ मारिया, इंगवर और पीटर अपना जश्न जारी रखते हैं। नशे की हालत में थका हारा इंगवर सोने चला जाता है और अदा को अपने पास बुला लेता है। अब भी सहमी हुई अदा दीवार पर लगी भेड़ों की तस्वीर को देखने लगती है और उसे उन भेड़ों की आवाजें भी सुनाई देने लगती हैं। मौका पाकर पीटर फिर अपनी पुरानी हरकतों पर उतर आता है और मारिया भी एक बार फिर उसे रोकती है। कमीना पीटर उसे ब्लैकमेल करने लगता है। आखिरकार वो मारिया को बता देता है कि उसने मारिया को अदा की मां को गोली मारते हुए देखा था। ये सुनते ही मारिया का रंग उड़ जाता है। वो पीटर को अपने साथ चलने के लिए कहती है और किचन से बाहर लाकर एक कमरे में बंद कर देती है। पीटर कमरे में चिल्लाने लगता है और मारिया बाहर उसकी आवाज को दबाने के लिए पियानो बजाने लगती है। अगले दिन सुबह इंगवर और अदा के जागने से पहले मारिया पीटर को उसकी कैद से आज़ाद कर देती है और अपने परिवार की आज़ादी के लिए उसे कुछ पैसे देकर वहां से रवाना कर देती है। मारिया और पीटर को घर में ना पाकर इंगवर अदा को साथ लेकर ट्रैक्टर ठीक करने निकल जाता है। ट्रैक्टर की तरफ बढ़ते हुए इंगवर अदा को अकेले घर वापस जाने का तरीका बताने लगता है। पीटर को रवाना कर मारिया भी खुश लगती है। इंगवर के बहुत कोशिश करने पर भी ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं होता। वो दोनों घर की तरफ वापस लौटने लगते हैं और हमें उनके कुत्ते की कटी फटी लाश दिखाई देती है। पीटर को छोड़ मारिया भी घर वापस लौट आती है। घर के अंदर इंगवर और अदा को ना पाकर वो उन्हें ढूंढने बाहर आ जाती है और तभी उसे अपनी बंदूक चलने की आवाज आती है। मारिया आवाज की तरफ दौड़ने लगती है। पीटर की गर्दन लहूलुहान है और तभी उस पर दूसरी गोली चलती है। गोली वही आगंतुक चला रहा है जो क्रिसमस की रात भेड़ों के बाड़े में घुसा था, यानी कि अदा का जैविक पिता। इंगवर को इस हालत में देख अदा उससे चिपक जाती है। अब उसका जैविक पिता उसे इंगवर से छीनकर अपने साथ ले जाता है, ठीक उसी तरह जिस तरह मारिया अदा को अपनी जैविक मां से छीनकर ले आई थी। इस बार तड़पता हुआ असहाय इंगवर अदा को अपने से दूर जाते हुए देखता है। सहमी हुई और सिसकती हुई अदा भी पीछे मुड़कर इंगवर की तरफ देखती है। मारिया के वहां पहुंचने तक इंगवर दम तोड़ देता है। इंगवर को अपनी बाहों में लिए हुए मारिया चारों तरफ देखती है, लेकिन उसको अदा कहीं नजर नहीं आती।